हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना channel technical kafi YouTube channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एक सबमर्सिबल मोटर में water level controller किस तरह से इंस्टॉल किया जाता है। वो भी हम खुद कर पाएंगे, अगर हम एक इलेक्ट्रीशियन नहीं है फिर भी कर पाएंगे, और अगर आप इलेक्ट्रीशियन हो फिर भी आप कर पाओगे, वो भी बहुत ही आसानी से। इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं किस तरह से इसका कनेक्शन किया जाएगा और किस तरह से इसको हम परचेस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो water level controller होती है दोस्तों, ये दरअसल दो प्रकार का होती है। एक होती है फुल्ली ऑटोमेटिक, जो खुद ऑफ करती है और खुद ही ऑन करती है मोटर को, और दूसरा होती है दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक, जिसमें आपको खुद ऑन करता ऑन करना पड़ता है, लेकिन जो मोटर दोस्तों ऑफ है वो water level controller कर देती है मोटर को ऑफ। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा fully automatic water level controller है। ये दोस्तों दो प्रकार का होती है, एक होती है वायरलेस और एक होती है वायर के साथ। जो वायरलेस वाला होती है दोस्तों, उसका कीमत थोड़ा सा ज़्यादा होती है। ये आपको अमेज़न पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन पर इसका लिंक आपको मिल जाएगी। और इस तरह का इसका कनेक्शन होती है, डायग्राम आप देख सकते हो, ये फुल्ली ऑटोमेटिक वाला है। और यह है दोस्तों हमारा सेमी ऑटोमेटिक वाला water level controller. इसका कीमत थोड़ा सा कम है दोस्तों, ये आपको साढ़े तीन सौ या चार सौ रुपये में मिल जाएगी। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इसका भी, तो वहाँ से जाके आप water level controller खरीद सकते हो। इस कंपनी का आपको नहीं मिलेगी, दूसरा कंपनी का मिलेगा। इस, इस तरह ही देखने में आती है। और इसमें दोस्तों आपको मोटर को खुद ऑन करना पड़ता है, लेकिन जब टंकी फुल हो जाए दोस्तों तब मोटर को ये अपने आप ऑफ कर देती है। ये इसका खासियत है। और ये बहुत ही ज़्यादा कम ख़राब होती है दोस्तों, लेकिन जब फुल ऑटोमेटिक होती है दोस्तों वो कुछ समय के बाद जल्दी ही ख़राब हो जाती है, लेकिन ये बहुत दिनों तक चलती है सेमी ऑटोमेटिक वाला। सबसे पहले यार दोस्तों हम इसको ओपन कर लेते हैं इस बॉक्स से, फिर मैं आपको एक एक करके इसका बारे में सब कुछ बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम एक semi automatic water level controller को कनेक्शन करने वाले हैं। बाद में अगर कभी मौका मिले तो आपको मैं फुल्ली ऑटोमेटिक का भी दोस्तों वीडियो बना कर दिखाऊंगा। कनेक्शन बिल्कुल सेम होती है, लेकिन इसका दो सेंसर होती है और जो फुल ऑटोमेटिक है दोस्तों उसका तीन सेंसर होती है। किसी किसी में चार होती है, किसी किसी में तीन होती है और किसी किसी में दो सेंसर होती है। लेकिन मेरे पास यह दोस्तों एक सेमी ऑटोमेटिक है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों इसका कीमत बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है, लेकिन इसका कीमत दोस्तों इतना ज़्यादा नहीं है। इसका इसका कीमत है दोस्तों लगभग चार सौ रुपये का आसपास। मैं इसको दुकान से दोस्तों ख़रीदा है और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके भी आप ख़रीद सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका एक कॉन्टैक्ट नंबर दोस्तों, हेल्प नंबर। और और भी यहाँ पे देखिए इसका तीन प्रकार का मॉडल आती है, इसमें से दो single phase का है और दोस्तों जो राइट हैंड साइड में एक 3 फेज का भी है। अरे दोस्तों रत्नो टीच कंपनी का दोस्तों ये कंट्रोलर है। और यहाँ पे दोस्तों आपको देखिए कुछ इस प्रकार यहाँ बॉक्स में आपको इस तरह से मिलेगी जो मेरे पास है। और इसमें दोस्तों आपको एक साल का वारंटी मिलता है। और इसको हम यहाँ पे बाहर निकाल लेते हैं। देखिए कुछ इस प्रकार से इसमें देखने को आती है, मॉडल इसका इस प्रकार है। और यहाँ पे आप देखिए दोस्तों ये जो रेड वाला बटन है दोस्तों, इससे हम ऑफ कर सकते हैं मैनुअली और ग्रीन से इसको ऑन कर सकते हैं। जब भी हम इसको ऑन करेंगे सबसे पहले यहाँ पे रेड बटन ग्लो होगी, इससे हमको पता चला आएगा दोस्तों इसमें जो करंट है वो हमारा स्टार्टर पे जाती है। और ये ये जो हमारा टू मोटर लिखा हुआ है दोस्तों, यहाँ से हम पैनल बॉक्स में कनेक्शन देंगे। और यहाँ पे आप देखिए इसका इनपुट रेंज है दोस्तों 160 से लेकर 220 वोल्ट एसी 50 हर्ट्ज। इसका जो कैपेसिटी है दोस्तों वो 16 एम्पियर यानी 16 एम्पियर तक ये लोड ले सकती है। और यहाँ पे इसका तीन वायर है दोस्तों, इसमें से तीन वायर में से दोस्तों जो हमारा रेड वाला है ये फेज है और ब्लैक को आप न्यूट्रल में लगा सकते हो। जो येलो है दोस्तों वो हमारा अर्थिंग के लिए है, इसको आप लगा सकते हो फिर नहीं भी लगा सकते हो। और ये इसका दो सेंसर है दोस्तों, ये सेंसर जब आपस में कनेक्शन हो जाती है तभी जाके हमारा मोटर दोस्तों ऑफ हो जाती है। जब टंकी में दोस्तों हमारा वाटर फुल हो जाती है तो ये दोनों आपस में टच हो जाती है वाटर के माध्यम से। और इसमें दोस्तों कोई करंट नहीं फ्लो होती है, इसमें आपको शॉक नहीं लगेगी और इसमें दोस्तों करंट नहीं आती है। सिर्फ ये एक सेंसर है और सेंसर की तरह ही काम करती है, ऑफ ऑन करती है। तो आइए दोस्तों इसका ही हम कनेक्शन करेंगे इस वीडियो में। तो आइए कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप इसको वॉल पे इस तरह से सेट करना पड़ेगा, आप इस तरह से इसको सेट कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने इसको सेट कर दिया है। और उसके बाद इसको हम कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए दोस्तों आपको मोटर का जो केबल होता है दोस्तों, ये हमारा मोटर से केबल की आती है, सबमर्सिबल मोटर का केबल है। यहाँ से हमारा दोस्तों सबमर्सिबल पंप नीचे बिठा है इसके अंदर। तो इधर से जो केबल दोस्तों आती है, ये वाला केबल है हमारा जो सबमर्सिबल मोटर पंप का है दोस्तों। और इसको सीधा आपको जो जिस तरह से लगाना है उस तरह से ही लगाएंगे। देखिए ये हमारा स्टार्टर है, इसमें इस तरह से लिखा होती है दोस्तों, ये देख सकते हो आप। रेड के जगह रेड लगाना है, येलो के जगह येलो लगाना है और ब्लू के जगह दोस्तों आपको ब्लू लगाना है। जो हमारा मोटर का केबल आती है दोस्तों उसमें तीन कलर होती है, तो आपको तीन कलर यहाँ पे इस तरह से लगाना है। जिस तरह से जनरली लगा हुआ होती है इस तरह से ये लगाई रहेगी। उसके बाद जो मेन सप्लाई दोस्तों आती है हमारा स्टार्टर पे, उसको हम यहाँ से लेके आएंगे।
और इसको जो है दोस्तों हम डायरेक्ट मेन सप्लाई नहीं देंगे, इसको हम जो कंट्रोल है उसके माध्यम से मेन सप्लाई देंगे। ये जो water level control to motor लिखा है दोस्तों, यहाँ पे हम इसका आउटपुट के साथ जोड़ देंगे इधर पे। इस, इस देखिए यहाँ से हमारा दोस्तों स्टार्टर पे जो है मेन सप्लाई जाएगी। और उसके बाद इसका दोस्तों ये सेंसर है, आप देख सकते हो। तो इस सेंसर को अब हमको टंकी में दोस्तों फिट करना पड़ेगा। तो ये सेंसर आपको जो है टंकी से कुछ वायर लेके आना है और इसके साथ आपको कनेक्शन करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो वायर दोस्तों यूज़ होगी उसमें कोई लोड नहीं होती है, आप किसी भी पतला सा वायर लगा सकते हो। देखिए ये वाला हमारा टंकी से आ रहा है, ये वायर टंकी से हमने इस वायर को यहाँ तक लेके आया है। अब इसको हम सेंसर के साथ जोड़ देंगे। तो यहाँ पे हम इसको कट कर देते हैं, थोड़ा सा बड़ा करके आप इसको कट करना, क्योंकि बाद में इसको टंकी में आपको डुबाना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने कट कर दिया। इसके बाद यहाँ से हम इसको ज्वाइंट करेंगे। तो जल्दी से मैं यहाँ से इसका जॉइंट कर देता हूँ दोस्तों। आप किसी भी वायर को किसी के साथ लगा सकते हो, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होती है और इसमें कोई करंट भी दोस्तों नहीं फ्लो होती है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती है। ये सिर्फ एक सेंसर है, इसमें आपको कोई भी शॉक नहीं लगेगी। तो इसको हम यहाँ पे टेप कर देते हैं। आप देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने सेंसर लगा दिया जो हमारा ऊपर में टंकी तक जाती है। तो आइए अब आप मैं आपको टंकी तक लेके जाता हूँ और वहाँ पे इसका जो सेंसर है उसको आपको किस तरह से लगाना है वो भी दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों ऊपर तक हमारा ये वायर चला गया है। अब आइए हम ऊपर लेके आते हैं। देखिए ये हमारा ऊपर में टंकी बिठा हुआ है दोस्तों। अब इस टंकी में दोस्तों हम ये सेंसर लगाएंगे। ये देखिए ये वायर जो है ये हमारा नीचे से आ रहा है स्टार्टर से, और इसको इस तरह से लेके आया है हमने। और फिर देखिए यहाँ हमने ये सेंसर लगा दिया है जो दोस्तों हमने काट के आया था, बाकी जो हिस्सा था सेंसर का, ये देखिए ये वाला हमने यहाँ पे दोनों के साथ ज्वाइन कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इस होल से दोस्तों इस सेंसर को अंदर लेके जाएंगे, एक एक करके लेके जाएंगे, एक साथ दोनों नहीं जाएगी क्योंकि होल थोड़ा सा छोटा है। तो यहाँ से हम इसको अंदर भेज देते हैं। तो देखिए दोस्तों ये सेंसर अंदर चला गया है। आप देखिए इधर से ये आ चुकी है। अब यहाँ पे आपको एक काम करना है दोस्तों, आपके हिसाब से आप कितने वाटर यहाँ पे स्टॉक करना चाहते हो उसके हिसाब से आपको ये सेंसर जो है डिस्टेंस रखना चाहिए। और सेंसर दोनों को सा, एक साथ आप नहीं लग, रहे लगा के थोड़ा सा गैप रखेंगे, इस तरह से छोटा बड़ा करके रखेंगे, नहीं तो एक साथ अगर ये रहेगी तो कभी ये एक साथ टच हो जाएगी तो फिर टंकी खाली रहेगी, फिर भी ये मोटर ऑफ कर देगी। इसलिए थोड़ा सा छोटा और थोड़ा सा बड़ा करके रखेंगे और अपने हिसाब से वाटर लेवल आप इस तरह से सेट करके रखेंगे। अब जैसे यहाँ पानी दोस्तों फुल हो जाएगी और ये सेंसर डूब जाएगी तब ये मोटर अपने आप ऑफ हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ से इस तरह से हमने इसको सेट कर दिया है, यहाँ से अच्छी तरह से टेप लगा दिया है ताकि वो वायर बाद में अंदर और भी नहीं जाए। ये देखिए अब इसमें हम ढक्कन लगा देते हैं और फिर आपको नीचे चला के दिखाएंगे कि किस तरह से ऑफ होती है और ऑन होती है। चलिए अब हम इसको नीचे आपको लेके जाते हैं स्टार्टर के पास। देखिए दोस्तों हम यहाँ पे आ चुकी है और यहाँ पे दोस्त कनेक्शन हो चुकी है। देखिए इस तरह से मैंने आपको दिखाया था। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो कंट्रोलर है दोस्तों उसमें हम मेन सप्लाई देंगे, इनपुट लाइन यहाँ पे हम देंगे कंट्रोलर पे। देखिए हमने दे दिया और जैसे ही करंट यहाँ पे देंगे दोस्तों कंट्रोलर पे आपका ग्रीन लाइट ग्लो होना शुरू हो जाएगी। अब इसको आपको प्रेस करना पड़ेगा। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे यहाँ पे एक रेड कलर का लाइट जलेगी। इसका मतलब होती है दोस्तों जो हमारा स्टार्टर पे इसका करंट जा चुकी है, लेकिन मोटर दोस्तों अभी तक हमारा ऑन नहीं हुआ है। रेड बटन प्रेस करके आप इसको ऑफ कर सकते हो, ग्रीन बटन प्रेस करके इसको ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने ऑन करा। अब इसका जो करंट है दोस्तों हमारा इस स्टार्टर पे आ चुकी है, लेकिन अभी तक हमारा दोस्तों मोटर ऑन नहीं हुआ है। जब तक हम स्टार्टर का दोस्तों ग्रीन बटन नहीं प्रेस करेंगे मोटर नहीं ऑन होगी। तो हम इसको प्रेस कर दिया। देखिए दोस्तों आप जाके हमारा दोस्तों मोटर ऑन हो गया है। अब दोस्तों हमारा पानी जो है टंकी में के जा रहा है और जैसे ही टंकी में दोस्तों पानी फुल हो जाएगी और सेंसर हमारा डूब जाएगी, वैसे ही दोस्तों हमारा मोटर अपने आप ऑफ हो जाएगी। इसमें आपको खुद ऑफ करने की ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अब जैसे ही सेंसर का दोनों वायर एक साथ टच हो जाएगी पानी में और मोटर हमारा खुद के बाद खुद ऑन ऑफ हो जाएगी। फिर से दोस्तों आपको खुद ऑन करना पड़ेगा, लेकिन दोस्तों ये जो ऑफ है वो अपने आप ऑफ हो जाएगी। ठीक है, तो देखिए मैं आपको चला के दिखाता हूँ। हमारा तो मोटर दोस्तों ऑन हो चुकी है। तो दे, ये देखा दोस्तों आपने स्टार्टर का जो लाइट है दोस्तों वो अपने आप ऑफ हो गया, यानी दोस्तों जो इंडिकेटर है वो ऑफ हो चुकी है स्टार्टर का। इसका मतलब दोस्तों हमारा पंप जो है वो ऑफ हो चुकी है और टंकी फुल हो चुकी है, इसलिए स्टार्टर दोस्तों हमारा ऑफ हो चुकी है। तो इस तरह से दोस्तों जो जब भी टंकी फुल हो जाएगी स्टार्टर अपने आप ऑफ हो जाएगी। लेकिन ऑन करने के समय दोस्तों आपको इसको स्टार्टर का जो ग्रीन बटन है दोस्तों उसको आपको ऑन करके इसको मोटर को ऑन करना पड़ेगा, लेकिन ऑफ है दोस्तों ये अपने आप ऑफ हो जाएगी। फिर दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब आप कर सकते हो तो कर दीजिए।